हेलो बच्चो आपका स्वागत है आपके अपने चैनल अलफा इंस्टिट में ठीक बच्चो प्रिवेश जो का हमारा लेक्चर था उसमें मैं प्रकास का अपॉर्टन से सम्मद्ध जो भी सारी चीची थी मैंने कंपड करा दे था ठीक बच्चो तो जो हम लोग प्रकास के इससे मादब की एक टब में पानी भराया है तो पानी क्या रहेगा प्लेन में रहेगा तो एक प्लेन से क्या रहा था लाइट प्रिवेश कर रहे थी ठीक एक प्लेन से लाइट प्रिवेश कर रहे थी हम क्या करेंगे बच्चो गोली प्रिष्ट से लाइट को प्रिवेश क तो परचाथ उसी मादे में आपस रहती है ठीक फिन जा हम संतल पर पढ़ ले थे तो फिन हम ने एक्स्पेरिमेंट करने के क्या ले था गोली दर पढ़ लिये थे गोली दर पर उतल दर पर और आजल दर पर पढ़े थे ठीक बच्चो इसी प्रकावर से यहां पर हम लोग क्य हैं कि प्रकास का अपवर्तन पढ़ लिया है ठीक उसके बार हम सारी हमारी हो गई हैं तो उसी के बेसिस पर हम क्या करेंगे कि गोली प्रिश्चे अपवर्तन के बारे में अधन करेंगे और यहां भी हम लोग इमेज उमेज फॉर्म करकी दिखलाएंगे ठीक तो पहले हम य इचन परपार्टी देख लिये थे यहां भी इचन परपार्टी देख लेता है सेम वह इस परपार्टी होते हैं जो वहां हमने पढ़ा था प्रकास की पर और भयोग और में चन की प्रपार्टी हमे sex सब्सके साइब तो मतलब क्या कहेंगे कि जिदर से लाइट आती है से लाइत आ रही है जिदर से लाइट आयेगी उदर क्या लेंगे निगेट मेनि एगू पॉस्ट्यू लेकिन दिखाया हूं कि आ रही को जाएू लेकिंद sculpt से पेनिटेट करके जाएगी ठीक बच्छो अच्छा इतनी बाद समय आगे आप देखो जो आगर के हम ऐसा खीज देते हैं तो परपेंडिकुलर एबब ना परपेंडिकुलर मतलब लंबोत ऊपर की दूरी को क्या लेते हैं बच्छो पाईश्व लेते हैं लंबोत नीचे की मतलब जब को वस्तों मूपर रखेंगे वस्तों की उस्तों की को कि किस में रखेंगे और वस्तों के लंबाई यह नीचे पत्थली में बनता है तो इसको किस lote neger ना तो नीचे की दस्था उपर की दोरी को positive ठीक इधर की दोरी को प्लस इधर की दोरी को negative लेंगे ठीक जो हम लोगा जो Cartesian system होता है number line system होता है उसमें जो सारी चीज़े होते हैं बिल्कुल वही चीज़े होता है इसमें ठीक अगर कि उसको ध्यान से उसको और इसको रिलेट करोगे ठीक है सेम पक्का हुआ ही बैठेगा ठीक है तो उसको रिलेट करके आप पड़ लेज़ेगा इसके बाद हम लोग करेंगे क्या कि गोली अप्रिश्यव प्रकास का जो अपॉर्टन होता है उसके बारे में एक फार्मुला आवता उसको उप्रूप करेंगे ठ ठीक है तो लिखे भी यहां क्या गोली अवता प्रिश्यव पर अपॉर्टन का सुत्र देखिए कैसे आता है क्या करेंगे कि कि भो भच्चों फीगे ड्रा कर लो लो क्या करते इसमें महाल लो थुम्हारा तो क्या है घृक रहे कख यह ऑ आवतल है ना आवतल की बात कर रहे हैं तो बताओ यह तुम्हारा क्या हो जाएगा बच्छो ठीक यह अगा आपका प्रिंस्पल एक्सिस मुख्याच जैसे उसमें होता था वह ऐसे इसमें भी वाएगा कि मुख्याच होगा थे wrong और त्हुम्हार क्या बच्छो आप इसका नाम रख देते हैं क्या ओक्छक है ठीक है कि O point पे, object किस पे है, O point पे, ठीक, यह आपका C point है, मतलब C केंदरा है, यह आपका F है, यहाँ से बच्चो, एक light pass कराते हैं, ठीक, यहाँ से एक light हम ऐसे pass करा है, ठीक, यह ऐसे गई बच्चो, ना तो देखो इसको जाना चाहिए थे कहा आई तम सीधा जाना चाहिए था ठीक इदम सीधा जाना चाहिए था आईसे ठीक आईसे सीधा जाना चाहिए था लेकिन हुआ क्या बच्चो अच्छो इधर को नहीं दिखाएंगे क्योंकि देखो यहां से फिर से वह मतलब पर अर् यह तक लेगी जाते हैं तो क्या करना चाहिए इसको क्या बोलते हैं कि जब कोई प्रकास किरण बिरल मादन सघं मादन में जाती तो अभिलम के ओर जुख जाती है तो अभिलम क्या होगा बच्छो अभिलम अमेशा हुग अ कहा से पास करता है तो आपका अभीलम रहा है तुमारा अतलम था ठीक है यह था विल्ण ठीक है यह अबदलों न तो लाइट क्या करें कि बच्छोछ खुख जाएगर अब हमिला म क्या होगी जुख जाएगी तो कुछ यह ऐसा चला जाएगा light ना मालो ऐसे reflect हो गया ना तो बताओ ऐसा किदर से लगा रहा है कि कहा से light आ रही है लगभभ अल्मुस्ट कहा से लगेगा कि light आ रही है ठीक ना बताओ ऐसा लगेगा कि light लगभभ यह मालो light आपकी ऐसे नजाके इधा ऐसे गई नो बचो ऐसे गई light ठीक अच्छा एक light ऐसे return आ गई यहाँ पर आपकी ना आती में लग रही है कि यहाँ पर आ गई यहाँ पर आ गई फिर यहाँ से एक light बच्छो पास कराएंगे ठीक फिर यहाँ से एक light पास कराएंगे यह जाएगी ठीक ना यहाँ पर दोनों मिल गई एक प्रकार से मानो तो ठीक फिन रिटरन चलिए आएगी तो देखो यहाँ पर दोनों मिल रहे हैं ठीक अच्छा देखो यह आओगा तुमारा क्या अल्फा ये इसको माल लेते हैं अलफा इसको माल लेते हैं कि एंगल वना बीटा है इसको माल लेते हैं बच्चो क्या गामा ठीक अच्छा ये बाव बताओ हम लोग जानते हैं क्या कि अभीलम्ब और अबिलम्ब और आपति तकिरट ये की है तुम्हारा बच्चो आपतित किरठ न सação oluşति किरण है थिक अफिलम्ब यह है आपका ठीक यह आपको क्या है बच्चो अबिलंब है ठीक अबिलंब कुछ ऐसा ही है यही है यही है तुमारा अबिलंब ठीक अबिलंब और आपते दिख्रण के बीच में जो एंगल बनता है बच्चो उसे क्या बोलते हैं अबिलंब और आपतित किरण के बीच में जो शाले इनगल बनता है हो यो आई लका हता अबाटित किरण ब मता है विफ完全 किरल के बिच में आप्वर्टित किरण बीच में ऑन रहता है यह जब यह आर है तो इसका देखिए इनिसिल पॉंट क्या यह है इसका यह है तो यह तुम्हारा जो होगा इंगल यह वाला इंगल वो क्या आगा बच्चो आर होगा यह जब आर है तो यह भी क्या होगा आर होगा फिक्स बार अच्छा इतना समझ गए तो अब तुमको पता आठाओ गया कि यहां पे ए नाम देदेए इसका नाम आचा हम ली bell कितना न plagping टेचे यह वस्तु दूरी वस्तु दूरी टूरी होता है और वस्तु दूरी होता है और देखो बचो यहां से एक perpendicular line ड्राव कर लिजिए ठीक है उसको हम क्या addition देते हैं कि यह क्या है कि अच्छा इतना बनके त्यार हो गया आथ देखो बच्छो इसको प्रूप दरपड़ का सुत्र है इसको निकालने के लिए पहला काम करेंगे कि हम जाएंगे इस फाले ट्रेंगल में ट्रेंगल आई-ए-सी बच्छो लिखो ट्रेंगल आई-ए-सी में क्या मिल जाएगा बीटा प्लस में आर यह तो को तुम्हारा आर है ना अब तुमको यह तुम्हारा आर है और इसको हम दिखा देते हैं ताकि आप लोग को थोड़ा से दिखें भाई ठीक यह मिस्ट रेंगल की बात कर रहे हैं ठीक है और इसमें जो आपका एंगल अ है ये आर है ये बीटा है ना बच्चो ये आर है आपका ये बीटा है ठीक देखो ठेंगल एक में क्या हो जाएका बच्चो और जाए को गामा एककोष्य प्लस में आर बच्चो बीटा प्लस में आर दो वो जाएगा क्यूंकि aur कि यह काम किया गए कि अपका ड्रेंगल यह एक इंगल के सम्हें की बढ़ा भीस धीटा कीटिन तो धीता फेटा-प्लस में बीट तो हे उपके एपको एको बढ़ाया क्या लात बीटास में अब लोग आयंगे किस्में बहाँएं गामा के या माईनस बीटा गामा मैनस संफ हं इसको मालें लॉन नौर नब चै आप क्या करेंगे आप लोग आयंगे किसमे इन equation number और इन triangle किसमे ओ A C में आईए किसमे आईए A C में ठीक in triangle O A C में बच्छो क्परता O A C में क्या बच्छो गाँ मा M I Equal to क्या मिल चाये 95पमा इसलिए on सब 멀ूट कररेंंगों नों कि आसे से या आप श्रारियोट और ये आप इसके बात कर रहे हैं है इस इस ट्रींगल की बात कर रहे हूं ना बचसू तो गामा i equal to कितना हो जाएगा i plus में अलफा नब बच्चो जब तुमको i लिखना हो ता i कितना हो जाएगा i equal to हो जाएगा गामा माइनस अल्फा कितना होजाएगा गामा माइनस अल्फा यह आगे बचुत तुम्हेरा equation number 2 ठीक अच्छा आप देखिए कि अब आप जानते हैं आप क्या जानते हैं आप लोग स्नेल के नियम अनुसार स्नेल के नियम अनुसार आप जानते हैं साइन आई अपान में साइन आर इकोल टू एन टू वन और यह जानते हैं कि कितना होता है एन टू अपान में एन वन इतना जानते हैं आप लोग अच्छा आप यहां बोल देना कि एंगल आई और एंगल आर अत्यांत अत्यांत छोटे अत्यांत छोटे होंगे ठीक क्योंकि क्योंकि ना प्रिष्ठ का द्वारक प्रिष्ठ का द्वारक अत्यांत छोटा है अत्यांत छोटा है ना बच्चो दोखो जब प्रिष्ट का द्वारा कतन छोटा है तो i और r क्या होता है आतन छोटे होते हैं तो i और r क्या हो जाएगा बच्चो i और r आपके आतन छोटे होने के कारण sin i क्या हो जाएगा sin i आपका sin i equal to i हो जाएगा और sin r equal to r हो जाएगा क्यों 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 कि i और r तुमारे कितने हैं अत्यन तो छोटे हैं न बच्चों तो हम इधर कर दते हैं देखिए इसके बाद क्या लिखे थे sin i अपान में sin r ठीक बच्चों equal to क्या तुमारा n2 upon में n1 है यह एकदम अत्यन छोटे हैं तो क्या लिखेंगा i upon में r equal to n2 upon में n1 तो क्या हो जाएगा बच्चों i n1 equal to r n2 i n1 equal to i r2 आ गया इसको माल लेजिए equation number third माल लेजिए न बच्चों इसको equation number third माल लेजिए अच्छा अब क्या करेंगे कि i और r का पहलू equation number one और समीकर number one और दो से रखने पर ठीक इसको मिटा जते हैं ठीक लिख देजिए क्या i वा angle i वा angle r का मान का मान समीकर number 1 वा 2 से रखने पर बच्चों रखने पर क्या जाये का होता ये i equal to कितना वाजाएगा i equal to ये आपका gamma minus alpha क्या है बच्चों gamma minus alpha into क्या बच्चों n1 equal to rn2 न बच्चो rn2 r के बलू कितनी बच्चों gamma minus beta ठीक कितना वाजाएगा बच्चों ये तुमारा n2 अच्छा यहाँ पी काम कर सकते हो n1 का मल्टिपला और n2 का मल्टिपलाई करती है तो gamma n1 minus gamma alpha n1 equal to gamma n2 minus beta n2 न बच्चों तो क्या करो कि gamma वालों को एक तरफ beta वालों को एक तरफ और alpha वालों को एक तरफ कर जेते हैं तो कितना वाजाएगा देखो beta n2 को देखला रहेजे तो beta n2 minus alpha n1 equal to gamma n2 minus gamma n1 हो जाएगा न बच्चों इतनी वालों समझ जा रहे हैं तो क्या करो कि यहाँ पे beta n2 minus alpha n1 equal to यहाँ से gamma कामा न लेजे gamma कामा जाएगा तरफ कितना जाएगा बच्चों n2 minus में n1 हो जाएगा ठीक इतनी बात समझ आई अच्छा वहां तक नोट कीजिए इसको मान लेजे आप क्या equation number 4 न बच्चों अच्छा आप देखो हमारे figure के काम अब लगबग लगबग खतम नहीं होए अब हमको एक और काम करना है ठीक है तो इसके बाद हम इधर कर देते हैं ठीक इतना नोट कर लेजिए इसके बारे दो हम इधर करते हैं अच्छा बच्चों एक बात बताओ अगर कि हमको लिखना पड़ेगा अलफा की बेलू न तो यह तुम्हारा एच है यह तुम्हारा ट्या है तुम्हारा क्या वै और देखो ऐे हैं यहां पर दी महलेते हैं और यह पॉइंट को महलेते हैं कि एंब है ना तो या बिर्लकूल करीब होगा अच्छा अब एक हम बोल देता है क्या कि इन अड्रेंग्ग काश्चो को độ करीप होगा तोक्ते ऊंधों अब A D में, O A D में, बच्छों क्या लिसने है, 10 alpha equal to, 10 alpha equal to, क्या हो जागा बच्छों, 10 टीटे बराबर, लम बटाके, अधार, तो बताई इस alpha क्रेस्पेंट, लम क्या होगा, A D, ना बच्छों, A D अपान में, A D, अपान में O M लिखना, क्या लिखना, O M, ठीक, या फिर ऐस अपान में, O D, equal to, A D, अपान में, O M, कोई दिक्कत, ना बच्छों, अच्छा, इसको मान लो, स्टार, ठीक, स्टार, एक स्टार, स्टार, स्टार 1 मान लिजिए, स्टार, 1 मान लिजिए, ठीक, आप देखो, 10 बीटा निकालते हैं, किसमें, इन ट्रेंगल, आप क्या होगा आई, A, D में, ट्रेंगल, आई, A, D में, देखो, बच्छों, 10 बीटा इकोल टू कितना होजाएगा, 10 बीटा इकोल टू कितना होजाएगा, 10 बीटा इकोल टू होजाएगा, AD अपान में, ID, AD अपान में, ID, ठीक, बच्छों, तो जो तुमारा AD है, जो तुमारा AD है, AD को हम आपाने बच्चो आईडी को क्या लिखे आईएम लिख दीजे इसको बच्चो माले ले जिए स्टार टू ना इस्टार टू माले जिए ठीक आप क्या निकालोगे किसमें c a d में क्या वाजाएगा बच्चो टेन गामा एकॉल टू क्या लिख सकते हो आप अप अपान में c d ठीक बच्चो आप देखो a d अपान में c d है तो c d को क्या लिख सकते हो cm ना क्या हो जाएगा a d अपान में cm इतना बात बच्चो समझा है इसको मालना स्टार नंबर टू ठीक अच्छा अरे थ्री ये स्टार नंबर क्या हो गया थ्री तीन इक्वेशन बनंगे टेन अलफा टेन मीटर टेन गामा नीचे का मिटा जेते हैं ये चीज आप तो समझ में आया होगा आपको ये वाला ची मिटा जेते हैं ठीक अच्छा आप देखिए बच्चों यहां से हम क्या बोलेंगे कि टेन अलफा टेन अलफा टेन बीटा टेन गामा को हम ठीक अलफा बीटा गामा के बराबर मान सकते हैं के बराबर मान सकते हैं क्यों मान सकते हैं क्यों कि यही बोलेंगे कि प्रिष्ट का द्वारक अत्यांत छोटा है प्रिष्ट का द्वारक अत्यांत छोटा होता है जैसे हमने i और r को निगलेट कर दिया छोटा मलिया वैसे αलफा बीटा गामा को भी क्या मलेंगे अतंत छोटे हैं भच्छो ठीक अतंत छोटे हो जाएंगे तो बताये 10 alpha ठीक alpha की इकोल हो जाएगा 10 beta ठीक बीटा की इकोल हो जाएगा और 10 gamma गामा की स्कीप्प को हो जाएगा ना यहां से बच्चो एक और काम कर लेजिए देखिए AD है क्या आपका क्या माने हम AD आपका क्या है एच है ना AD आपका क्या बच्चो एच है तो हो गया अपान में, O M क्या बच्चो? O M U, वस्तु दूरी है, H by U, ठीक बच्चो? और क्या कर सकते हो, फिर से, A D बरावर, H और I M, I M क्या बच्चो? V है, न, V रख दीजिए, न, ठीक से, फिर यहां भी दो क्या बच्चो? A D फिर से, क्या बच्चो? H है, और C M, C M क्या बच्चो? C M क्या होता है बच्चो? R होता है, ठीक, C M क्या होता है? R होता है, इतों सबको पता होगा, R होता है, ठीक, R दीजिए, H by R बच्चो, ठीक, अब क्या करेंगे हम, equation number star 1, star 2, star number 3 में, क्या कर देंगे, tan alpha और alpha beta gamma की value हो जाएगा, न, तो क्या कर देंगे, कि alpha equal to कितना होता है बच्चो? H by U हो जाएगा, न, H by U हो जाएगा, beta equal to कितना होता है कि बच्चो? H by V हो जाएगा, और gamma equal to कितना होता है बच्चो? H by R हो जाएगा ठीक, अच्छा आप क्या करेंगे बच्चो अल्फा बीटा गामा की वैलू समिकर नमर चार में रखने पर लिख दीजिए अल्फा अल्फा बीटा गामा की वैल्यू की वैल्यू ठीक, समिकर नमर चार में रखने पर पर क्या हो जाएगा क्या हो जाएगा रखने पर रख देशी ए बीटा की जहने क्या रखना है बच्छो अब इतना मीटा देते हैं ठीक है ऊपर का इतना मीटा देते हैं देखिये यह equation छोड़ देता है कि इससे हमको काम है ठीक equation क्या आपका beta n2 minus alpha n1 equal to gamma n2 minus n1 यहाँ पे alpha beta gamma की बेलो आपको रखना है beta की बेलो बच्चो आपका hyv है hyv ठीक into n2 ठीक अच्छा minus alpha की बेलो कितना बच्चो hyu है na h by u into बच्चो n1 ठीक equal to gamma की बेलो कितना बच्चो h by r है कितना है h by r ठीक n2 minus n1 ठीक बच्चो यहाँ पे एक चीज याद रखेगा बच्चो जो हमारा v है u है और r है इन सबको हम नहीं लिए sign के साथ क्योंकि दोनों के दोनों आपस में कट जाएंगे इसलिए sign के साथ नहीं लें लें देखो अगर के u को sign के साथ लिगो तो u क्या लिखोगे माइनस u लिखोगे और v को sign के साथ लिखोगे तो क्या लिखोगे माइनस v लिखोगे और यह माइनस r हो जाएगा ना लिखी देखो अपस में कट जाएंगे कामल लोगे कट जाएगा ठीक तो क्या हो जाएगा देखो यहाँ तुमको h दिख रहा है h कामल ले ले बच्चो h कामल लेकिन कितना बच्चो n2yv minus 1v कामल ले लिजे n2yv minus यहाँ पर बड़ा लार रहेगा यहाँ का मानस और यहाँ का मानस कामल ले ठीक बच्चो तो देखो यहाँ से h निकल गया n1 n2 minus n1 बच्चो h से h cancel minus से minus cancel कितना है बच्चो आजाएगा आपका आजाएगा आपका क्या n2yv minus n1 by u equal to n2 minus n1 upon r यही आता है क्या बच्चो आउतल दरपड से न गोली आउतल पर पर अपरतन का सुतर है ठीक है बच्चो आप वरतन का सुतर है ठीक है इसको आप अच्छे से नोड कर लीजिए एदम आसानी से ठीक अच्छे से नोड कर लीजिए आपको समझे आया होगा ठीक इसको नोड करिए भाई आप लोग अच्छा एकद ध्यान देना बच्चो जो तुम्हारा N2 और N1 है कि अनिटी किसके लीए बच्चों यह तुम्हारा सघन माध्यम था यह तुम्हारा बिरी तो बोल जणा कि एकट्यम तो यह त Q को यहिद करें ठीक है इसको मिटा देते हैं हम देखो बच्चो हमारा जो फामुला आया है वह आया है आपका क्या n2 आपान में v-n1 आपान में u equal to n2-n1 आपान में r न बच्चो इतना आया हमारा फामुला ठीक तो हमारा लां dopamine किसमी अपॉरतनांग बच्चो सगन माधम का पॉरतनांग나 है एलन किसका पॉरतनांग है बिर्ल माधिम का पॉरतनांग है वहीब HERE आपका बिर्ल माधिम क्या हो य वहो इसका पॉरतनांग कितना होता है लग फ्중странence कीस два हो सका थो लिख देना यदी बिरल माध्यम निरवात हो निरवात या फिर वायू हो तो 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 क्या करना है बस N1 के जगे क्या हो जाएगा हो जाएगा तो N2 अपान में V-1 अपान में U equal to N2-1 अपान में R यह भी होता है ठीक इसके बाद की चर्चा हम अगले क्लास में करेंगे ठीक यह थोड़ा से डिफिकल्ट टॉपिक था इसलिए मैं आपको क्या बड़न नहीं देना चाहता हूं यह फामुला आपको क्या होना याद रन अचे ठीक आज के लिए इतना ही ठीक और आप लोग मन से पढ़िए आप लोग का बूट का एक्जाम आया गया है ठीक है आने वाला है मतलब होगा बहुत जल्दी इस बारी तो मतलब क्या हो रहा है इस बार कि मतलब जो पैटर्न हम लोगा चेंज हो गया था ठीक समय पर होंगे और उसी को ध्यान में रखते हुए हम लोग क्या कर रहे हैं कि आप लोग का दोनों पार्ट जल्दी कबर कर रहे हैं ठीक है आप लोग हमारे चैनल से जुड़िए और उन बच्चों तक भी पहुचाईए जो अभी स्कूल नहीं जा पा रहे हैं या फिर किसी वज़े से मतलब नहीं पड़ पा रहे हैं उनके पास सेर कीजिए और मेरा सिस्क्राइब कीजिए ताकि हम लोग को आप लोग का अच्छा से हेल्प कर सकें ठीक टेक केर बाय बाय धन्यवाद